हलो दोस्तो वेलकम टू स्टेड़ी यूनिवर्स दोस्तो आज हम इस वीडियो में मद्ध्रदेश का एसी आमें कहजे पहला इस्थान है इसके बारी में बात करेंगे तो दोस्तो ये वीडियो बहुत गौर से देखें आपकी नॉलेज के लिए बहुत जरूरी है दोस्तो इसमें मद्ध्रदेश के अलावा वर्ल्ड का और इंडिया का जीके भी शामिल किया गया है और इसमें कुछ फिजिक्स और केमिस्टी के क्वेशन भी एड़ किये गए है तो दोस्तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को चलते है क्वेशन नमर फर्स्ट एशिया का पहला जनजाती विश्विध्याले कहां इस्थापित किया गया जिसका सयोफ्षन है अमरकंटक अनुपुर्जले में और इसे इंद्रा गांधी रास्टी जनजाती विश्विध्याले की नाम से जाना जाता है क्वेशन नमर सेकेंड एशिया का प्रथम और विश्व का तीसरा लेजर अनुसंधान केंदर कहां इस्थित है जिसका सयोफ्षन है इंद्र, इंद्र में एशिया का प्रथम लेजर अनुसंधान केंदर इस्थापित किया गया है दोस्तो अब बात आईए इंद्र की तो कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट आपको इंद्र की बारे में बता दें मिनी मुंबई के नाम से इंद्र को जाना जाता है, होलकर नगरी के नाम से भी इंद्र को जाना जाता है IIM 2003 में और IIT 2008 में इंद्र में इस्थापित की गई देवी अहलेवाई विश्विध्याले, MP की सबसे वड़ी विश्विध्याले है मद्धिप्रदेश वित्तिनिगा मुक्यालाईवी इंदोर में ही है राला मंडल वंडजीव अभ्यारंड इंदोर में ही इस्थे थे नेक्स्ट क्वेशन एसिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध किस जिले में इस्थे थे और इसका नाम क्या है जिसका सियोफशन है संजा सरुबर बांध और यह है सिब्नी जिले में इस्थे थे हैं और इसे भीम बांध की नाम से भी जाना जाता है डोसतो अब बात आईये भोपाल की थो कुछ हमपूटेंट फेक्ट आपको भोपाल की बारें बता दें जीलो का शहर के नाम से भोपाल को जाना जाता है भारत वोवन 1982 में इस्थापित किया गया था MP का सरवादिक जनसंक्य अगनत्व भोपाल में है ताजुल मस्जद सबसे बड़ी मस्जद देश की यह भी भोपाल में ही इस्थित है बन बिहार नेशनल पार्क विसो का सबसे बड़ा सौर उर्जा संयंत्र भी भोपाल में ही इस्थित है प्रदेश का पहला एनरजी पार्क भोपाल में बनाया गया है तो दोस्तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है दोस्तो अब बात आईए उज्जान की तो कुछ इंपूर्टेंट फेक्ट आपको उज्जान की बारे में बता दे शुप्रा नदी के तटपर इस्थेत उज्जान वर्धरी गुफाएं उज्जान में ही है मंगलनाथ, गण मलिक का मंदिर, चिंता मनी मंदिर ये उज्जान में ही है मालवा उज्जान भी उज्जान में मनाया जाता है और सूने का पहली वारोपयोग उज्जान में किया गया था तो दोस्तो इतना आपको उज्जान के बारे में याद रखना है नेक्स्ट क्वेशन एसिया की सबसे बड़ी भूमिगत मेगनीज खदान कहां इस्थित है जिसका सई ओफ्षन है बाला घाट बाला घाट के भरवेली में यह मेगनीज खदान इस्थित है दोस्तो अब बात आईए बाला घाट की तो कुछ इंपोटेंट फेक्ट आपको भाला घाट की बारीं बता दें जवलपूर संभाग का एक जिला है बाला घाट शिकारियों का श्वर्ग की नाम से जाना जाता है बाला घाट को लौन जी का किला और काना नेशनल पार्क वाला घाट में ही इस्थत हैं गौलियर में इस्थत है दोस्तो अब बात आही है गौलियर की तो कुछ इम्पूटेंट फेक्ट आपको गौलियर के बारे हम बता दें ग्वालियर के लिए को जिब्राल्टर ओफ इंडिया कहा जाता है भारत का दूसरा सूर्य मंदित मुरार ग्वालियर में ही इस्थित है तांसिन समाधी, सास बहु मंदिर, गोजरी महल, मोती महल, मान मंदिर ये सभी ग्वालियर में ही इस्थित है राजा मान सिंग तौमर शं औरलक्षन अभ्यारंट इस्थय थे एसीया का सबसे बड़न निर्मार संयंत्र कहा संध्ध स्थय थे जिसका सियोफ्षिन ने खजराहू जहाँ शूर्य 90 डिगरी पर लमबवत होता है इसका सेयोफ्शन है उजह उजहन में 21 जून को शूर्य 90 डिगरी पर लमबवत होता है नेक्स्ट क्वेशन बिश्व में बरिष्ट नागरिक पुनरवास नीती किसने अपनाई तो इसका सही option है मद्धिप्रदेश मद्धिप्रदेश राज ने बिश्व में सबसे पहले बरिष्ट नागरिक पुनरवास नीती अपनाई है बिसो का पहला राज जिसमें वरिस्ट नागरिक आयोक की गठन किया गया तो यह है मद्धिप्रदेश मद्धिप्रदेश में पहली बार वरिस्ट नागरिक आयोक का गठन किया गया बिसो में सबसे पहले शूर्न का उपयोग कहां किया गया था जिसका सही option है उज्जन उज्जन में शूर्न का पहली वार उपयोग किया गया था जिसे ब्रह्म गुप्त ने किया था बिसो की पहली वीली भाशी फिल्म कौनची है जिसका सही ओफशन है फैसला जिसे जाबुगा में शूट किया गया था नेक्स्ट क्वेशन, बेसो का पहला गौ अभ्यारंट कहां इस्थे थे? जिसका सही उफ्षन है मद्धिप्रदेश, मद्धिप्रदेश में बेसो का पहला गौ अभ्यारंट बनाया गया नेक्स्ट क्वेशन बेशो का पहला जनजातिय शामुदायक रेडियो केंदर कहां इस्थापित किया गया जिसका सही ओफशन है अली राजपूर जाबगवा जाबगवा में बेशो का दूसरा आदिवाशी सोध संचार केंदर है नेक्स्ट क्वेशन बहानों की उचाई को किस उपकृरण से मापा जाता है जिसका सही ओफशन है जॉन मार्सल नेस्ट क्वेशन वेव आधारत इमेल होट मेल की खोच किस ने की थी? तिसका सई उफ्षन है सवीर भाटिया सवीर भाटिया ने वेव आधारत इमेल होट मेल की खोच की थी नेस्ट क्वेशन रास्टी जल संसादन परिशत के अध्यक्ष कौन है? जिसकि सिह आफ़जन ए प्रधान मंतरी जी राश्टी जल संसादन परीशत के अध्यक्ष होते हैं और केंदरी जल संसादन मंतरी उपाध्यक्ष होते हैं सुर्यस्थ पॉइंट बम्नी दादर के रूप में जाना जाता है किस रास्टी पार्क का परमुक आकर्शन केंद्र है। काना रास्टी उद्ध्यान हिंगल राजगर्ड मध्रिदेश के किस जिली में इस्थित है। तो इसका सही option है मंदसौर में हिंगल राज मंकिला इस्थे थे अमरकंटक को किस नाम से जाना जाता है तो इसका सही option है तीरतराज तीरतराज की नाम से अमरकंटक को जाना जाता है नेस्ट कोशन भारती रेजर्ब वेंग क्या है तो यह एक कैंदरी अधी कोश है नेश्ट क्वेशन राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए नियुनितम आयू किया है जिसका सई उफ्षन है तीस वर्ष नेश्ट क्वेशन भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा लंबी शमय तक रास्टपती शासन लगाया गया है जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा समय तक रास्टपती साचन लगा है दोस्तो आप बात आईए जम्मू कश्मीर की तो आपको इसके बारें बता दें भारत वर्ष में 26 अक्टवर 1947 को जम्मू कश्मीर शामिल किया गया था राजदानिया, शनीनगर जो विंटर में रहती है और जम्मू जो शामार में रहती है जम्मू कश्मीर की गवर्णार है सत्पाल मलिक नेक्स्ट क्वेस्टन चंबल कहां से शुरू होता है जिसको से औफश है जाना पाँ पहाड़ीों से चंबल जाना पाँ पहाडियों से शुरू होता है तो दोस्तों ये था हमार आज का वीडियो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मद्धिप्रदिश का भारत में पहला इस्थान कैसे है तो आप इन वीडियो को बहुत जादा से शेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिराज रहोंगे तब तक के लिए नमस्कार Have a nice day